नमस्कार, जयतु Bharat GST and Other Laws discussion and Analysis के आज के अंक में आपका स्वागत है।
महाराष्ट्र सरकार ने मराठा समाज को आरक्षण दिया था, उसे Hon'ble Supreme Court ने असंवैधानिक करार दिया है। इसी के बारे में आज के अंक में चर्चा करेंगे। मंडल कमीशन लागू होने के बाद आरक्षण का मुद्दा Hon'ble Supreme Court में गया था। वहां नौ जजों की खंडपीठ ने Indra Sawhney के केस में महत्वपूर्ण judgement दिया था, जिसमें एक चीज यह भी डिसाइड की थी कि आरक्षण की सीमा 50% से अधिक नहीं होनी चाहिए। इसी के बारे में यह जो अभी मराठा आरक्षण का मसला Hon'ble Supreme Court में चला था, वहां सभी राज्य सरकारों की तरफ से यह अनुरोध किया गया था कि यह जो 50% की लिमिट है रिजर्वेशन की, उसको फिर से एक बार समीक्षा की जानी चाहिए और यह जो Indra Sawhney का नौ जजेस का बेंच का जो judgement है उसे लार्जर बेंच यानी 11 जजेस की बेंच के पास भेजना चाहिए। इस मुद्दे को Hon'ble Supreme Court ने काफी डिटेल में एनालाइज किया और जो 10 अलग-अलग बिंदु रखे गए थे Hon'ble Supreme Court के सामने कि इन इन कारणों से Indra Sawhney का जो judgement है उसे रिविजिट करने के लिए 11 जजेस की बेंच के सामने भेजना चाहिए, उसमें Hon'ble Supreme Court ने क्या डिसाइड किया है यह जानना बहुत ही आवश्यक होगा, क्योंकि यह जो विश्लेषण है Hon'ble Supreme Court का, यह न केवल ये मराठा आरक्षण के संदर्भ में, किंतु आने वाले दिनों में और भी जो जजमेंट्स आएंगे और भी जो कई मसले Hon'ble Supreme Court के पास पड़े हैं, जिसमें से आर्थिक दृष्टि से पिछड़े लोगों को जो 10% आरक्षण दिया है वह मामला भी शामिल है, उसमें क्या निर्णय आ सकता है उसका भी हमें अंदाजा लगेगा। बिंदु यह था कि Indra Sawhney के केस में छह अलग-अलग ऑर्डर दिए गए थे एक ही judgement में, और उसमें से कुछ जजेस का यह कहना था कि 50% की रिजर्वेशन की लिमिट तो होनी चाहिए, लेकिन कुछ सर्कमस्टांसिस में उस लिमिट से ज़्यादा भी रिजर्वेशन दिया जा सकता है। जबकि कुछ जजेस का यह मत था कि संविधान के अंदर 50 परसेंट की कोई लिमिट दर्शाई नहीं गई है तो इसलिए ऐसी कोई सीमा रखने की आवश्यकता नहीं है। जबकि कुछ जजेस का कहना था कि 50 परसेंट की लिमिट स्ट्रिक्टली फॉलो होनी चाहिए। तो इस प्रकार से यह आर्ग्यू किया गया कि Indra Sawhney के केस में मेजोरिटी जजमेंट 50 परसेंट के पक्ष में नहीं था। साहनी के जजमेंट का पैरा 809 और 810 बहुत ही इंपॉर्टेंट है। पैरा 809 में यह दर्शाया गया था कि आर्टिकल 16 के क्लॉज 4 के लिए रिजर्वेशन 50 प्रतिशत से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। पैरा 810 में यह दर्शाया गया था कि 50 परसेंट का जो लिमिट है, वह एज ए रूल फॉलो करनी चाहिए, लेकिन विभिन्नताओं से भरे इस देश में, जहाँ पर दूर दराज के क्षेत्र में कहीं पर जनसंख्या मुख्य धारा में नहीं सम्मिलित हुई है, वहाँ पर इस रूल में छूट-छाट देने की आवश्यकता भी पड़ सकती है। लेकिन जहाँ पर भी ऐसी छूट-छाट देनी हो, वहाँ पर बहुत ही अधिक सावधानी रखने की आवश्यकता है। इस प्रकार से Indra Sawhney के केस में मेजोरिटी डिसीजन इस प्रकार का था कि 50 परसेंट की जो सीमा है उसे फॉलो करना ही चाहिए, उसे ब्रीच नहीं करना चाहिए, लेकिन कुछ एक्सेप्शनल सर्कमस्टांसिस में 50 परसेंट से ज़्यादा रिजर्वेशन हो सकता है। इस प्रकार से Indra Sawhney के केस में भले ही छह सेपरेट ऑर्डर्स थे, लेकिन उन छहों का जो सार था वो यही था कि आर्टिकल 16(4 के अंतर्गत रिजर्वेशन 50 प्रतिशत से अधिक नहीं होना चाहिए और यदि 50 प्रतिशत से ज़्यादा रिजर्वेशन होना है तो वो किन्हीं असामान्य संजोगों में ही हो सकता है, जिसके लिए अत्यधिक सावधानी रखना आवश्यक है। Indra Sawhney के केस को 11 जजेस की बेंच के समक्ष भेजने के लिए दूसरा बिंदु यह उठाया गया कि उन्नीस से लेकर कई जजमेंट्स के अंदर विभिन्न मत ऑनरेबल जजेस के द्वारा दर्शाए गए थे, इसलिए Indra Sawhney के जजमेंट को 11 जजेस की बेंच के पास भेजना चाहिए। मुद्दे पर यह अवलोकन किया गया कि जो Hon'ble Supreme Court के जजमेंट्स थे एन एम थॉमस के केस में, अखिल भारतीय कर्मचारी संघ, स्टेट ऑफ पंजाब के केस में और जस्टिस कृष्णा अय्यर के जो विचार थे देवदासन एंड अखिल भारतीय कर्मचारी संघ के केस में, उन सभी विचारों को Indra Sawhney के केस के अंदर कंसीडर किया गया था और उसी के बाद में वह जजमेंट दिया गया था।
अब उन जजमेंट्स को कंसीडर करते हुए Indra Sawhney का judgement दे दिया नाइन Judges की बेंच ने, तो अब उन पुराने जजमेंट्स में चाहे कोई अलग मत भी व्यक्त किया हो, उसके आधार पर अब Indra Sawhney के judgement को 11 Judges के बेंच के पास नहीं भेजा जा सकता। से इस दूसरे बिंदु में भी कोई दम नजर नहीं आया। उसके बाद यह बिंदु उठाए गए कि हमारा संविधान जीवंत संविधान है और सर्कमस्टांसिस में चेंज होने के साथ में जो भी पुराने जजमेंट्स हैं उनमें भी बदलाव करना आवश्यक है। इसके अलावा यह भी कहा गया कि आर्टिकल 15 और आर्टिकल 16 के अंदर कोई सीमा दर्शाई हुई नहीं है 50% की, तो इस प्रकार से Hon'ble Supreme Court के द्वारा यह सीमा दर्शाना उचित नहीं है। इस संदर्भ में संविधान सभा के अंदर डॉक्टर भीमराव आंबेडकर का भाषण बहुत ही महत्वपूर्ण है। उन्होंने उस समय के ड्राफ्ट संविधान के आर्टिकल 10(1 और 10(3 के बारे में जो कहा था वह अभी के आर्टिकल 16(1 और 16(4 के एनालॉगस है, वह बहुत ही महत्वपूर्ण है। सब क्लॉज 1 के अंदर सभी को समानता का अधिकार दिया था, लेकिन उस समय के सब क्लॉज 3 जो अभी के आर्टिकल 16 का सब क्लॉज 4 है, उसमें एक एक्सेप्शन देकर कुछ कम्युनिटीज के लिए जॉब में रिजर्वेशन का प्रावधान किया था। यहां पर डॉक्टर भीमराव आंबेडकर ने कहा था कि उदाहरण के रूप में यदि 70% रिजर्वेशन कर दिया जाए तो क्या वह उचित होगा? उनके हिसाब से यह उचित नहीं था। इसलिए उन्होंने यह कहा था कि जो भी सीट रिजर्व की जाएगी वह उस समय के आर्टिकल 10 के सब आर्टिकल 1 के अनुरूप होनी चाहिए और जो रिजर्वेशन है वो माइनॉरिटी सीटों का होना चाहिए। माइनॉरिटी सीट मतलब कम सीटें रिजर्व होनी चाहिए और ज्यादा सीटें ओपन होनी चाहिए। इस हिसाब से देखें तो 50% से कम सीट ही रिजर्व की जा सकती है। यह 50% संख्या आई कहां से? क्योंकि आर्टिकल 16 में और आर्टिकल 15 जो मूल संविधान में था उसमें तो 50% था नहीं, तो यह 50% कहां से आया उसका भी आंसर Hon'ble Supreme Court ने दिया है।
50% का रूल सबसे पहले बालाजी के केस में Hon'ble Supreme Court ने उसका जिक्र किया था, जिसे बाद में Indra Sawhney के केस में मंजूरी दे दी थी या उसे एडॉप्ट कर लिया गया था। और यह डिस्कस किया गया था कि जो आर्टिकल 16 क्लॉज 4 है उसमें यदि 50% से कम का रिजर्वेशन रखते हैं तो वह उचित होगा, क्योंकि इक्वालिटी ऑफ अपॉर्चुनिटी भी देनी है और जो पिछड़े वर्ग हैं उनको भी अपॉर्चुनिटी देनी है। इन दोनों चीजों में बैलेंस करना है, तो दोनों चीजों में बैलेंस करने के लिए 50% उचित माना गया। 50% रिजर्वेशन के रूल को ब्रीच किया जाता है, अर्थात 50% से ज्यादा का रिजर्वेशन रखा जाएगा, तो फिर हमारा जो समाज है वह समानता के आधार पर नहीं होगा, लेकिन जातिगत आधार पर समान हो जाए, समाज हो जाएगा। हमारे संविधान निर्माता जाति के भेदभाव के बिना का समाज निर्माण करना चाहते थे, लेकिन महाराष्ट्र जैसे आर्थिक रूप से समृद्ध प्रदेश में, जो कि पूरे देश की GST की 16% रेवेन्यू देता है, डायरेक्ट टैक्सेस का 38% और देश की जीडीपी का 38% योगदान देता है, उस राज्य में पिछड़े होने की या बैकवर्ड कहलाने के लिए होड़ लगी हुई है। अब हमें यह भी सोचना होगा कि किसी भी समाज को जो पिछड़ा हुआ वर्ग है उसे आगे आने के लिए केवल जॉब में रिजर्वेशन ही एकमात्र उपाय नहीं है, अन्य उपाय भी किए जा सकते हैं, जैसे शिक्षा की सुविधाएं उपलब्ध कराई जाए, फीस में कंसेशन दिया जाए, कौशल्य का निर्माण किया जाए, ये सब करके भी समाज का विकास किया जा सकता है। कुमार ठाकुर के केस में जस्टिस आर वी रविंद्रन ने कहा था कि जो आरक्षण है वह एक टेम्पररी बैसाखी के रूप में उपयोग में लिया जाना चाहिए, उसे बहुत लंबे समय तक उपयोग में लेने से वह एक जिम्मेदारी बन जाएगी। हमारे देश में जातियों ने देश को और समाज को बांट के रखा हुआ था। यह रिजर्वेशन की पॉलिसी अपनाने से पहले जो बैकवर्ड कास्ट होती थी वह अपने आप को फॉरवर्ड कहलवाने के लिए प्रयास करती थी या फॉरवर्ड के श्रेणी में आने के लिए प्रयास करती थी, लेकिन रिजर्वेशन की पॉलिसी आने के बाद अब ऐसा हो गया है कि जो फॉरवर्ड कास्ट भी है, वह अपने आप को बैकवर्ड कास्ट कहलवाने का प्रयास करती है। किसी भी प्रकार से बैकवर्ड की श्रेणी में आ जाए ताकि जॉब में, एजुकेशन में रिजर्वेशन मिलना प्रारंभ हो जाए। आर्थिक उदारीकरण के बाद में सरकारी नौकरियों से सभी की आवश्यकताओं की पूर्ति नहीं हो पाएगी, इसलिए प्राइवेट सेक्टर में कार्य मिले उसके लिए कौशल्य का डेवलपमेंट करना बहुत ही आवश्यक है, तभी समाज के विभिन्न वर्गों को उचित जॉब या आजीविका का साधन मिल पाएगा। यह जो 50% का रूल Indra Sawhney के केस में डिक्लेयर किया था, यह 25 वर्ष से भी अधिक समय हो गया और उसका देश के अंदर पालन किया जा रहा है। केशवानंद भारती के केस में ऑनरेबल जस्टिस मैथ्यू ने यह कहा था कि जुडिशियरी का काम केवल एप्लीकेशन ऑफ लॉ नहीं है, लेकिन क्रिएशन ऑफ लॉ भी है। तो उस हिसाब से देखें तो Indra Sawhney के केस में यह जो 50% का रिजर्वेशन का रूल Hon'ble Supreme Court ने दर्शाया है, वह क्रिएशन ऑफ लॉ का कार्य Hon'ble Supreme Court ने किया है। इसी प्रकार से ऑल इंडिया रिपोर्टर कर्मचारी संघ के केस में भी Hon'ble Supreme Court ने कहा था कि Supreme Court court of record है। इस प्रकार से जो Supreme Court के judgement हैं वह कानून का सोर्स भी हैं और आर्टिकल 141 के अंतर्गत Supreme Court के डिसीजंस को सभी को मानना होता है। इस प्रकार से जब Indra Sawhney के केस में 9 Judges की बेंच ने यह डिक्लेयर कर दिया कि रिजर्वेशन की अपर लिमिट 50% होगी, तो यह आर्टिकल 141 के अंतर्गत सभी के लिए बाध्य है और इसकी अनुपालना करनी ही होगी। क्या 50% की सीमा लगाकर Supreme Court विधायिका के पावर पर कोई बंधन लगा रही है? इसका भी आंसर Hon'ble Supreme Court ने कहा कि नहीं, Indra Sawhney के केस में जो दर्शाया है उस प्रकार से 50% की सीमा के अंतर्गत ही रिजर्वेशन देना होगा। केवल एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी सर्कमस्टांसेस हो वहीं पर 50% की सीमा को ब्रीच किया जा सकता है। Supreme Court ने कई केसेस में यह भी कहा है कि जो सुपर स्पेशलिटीज या हायर टेक्निकल या एटॉमिक रिसर्च जैसे विभाग हैं वहां पर रिजर्वेशन नहीं होना चाहिए। यह निर्णय सभी राष्ट्रहित में दिए गए हैं।
इस प्रकार से बिंदु नंबर तीन और चार के आधार पर भी Indra Sawhney के केस को लार्जर बेंच को रिफर करने का कोई ग्राउंड बनता नहीं है। नेक्स्ट पॉइंट यह रेज किया गया कि Indra Sawhney का judgement तो आर्टिकल 16 के क्लोज 4 के लिए था, जबकि मराठा आरक्षण तो आर्टिकल 15 के क्लोज 4 के अंतर्गत दिया जा रहा है, इसलिए Indra Sawhney का judgement इस केस में लागू नहीं होगा। Indra Sawhney के केस में ऑनरेबल जस्टिस जीवन रेड्डी ने जो क्वेश्चन फ्रेम किया था, उससे पहले यह डिस्कस किया था कि जो हमारी कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली है, संविधान सभा है, उसमें जो डिस्कशन हुआ था आर्टिकल 16 और आर्टिकल 15 के ऊपर Supreme Court के जो डिसीजंस हैं उनको रेफर करना हेल्पफुल रहेगा। इससे यह सिद्ध होता है कि आर्टिकल 16 के जो जजमेंट्स हैं वे आर्टिकल 15 पर भी लागू होते हैं। 50% की अपर लिमिट सबसे पहले बालाजी के judgement में डिस्कस की गई थी, जिसे Indra Sawhney के judgement के अंदर अनुमोदित किया गया। आर्टिकल 16(4 के अंदर जो शब्द उपयोग में लिए गए हैं वह है बैकवर्ड क्लास, जबकि आर्टिकल 15(5 के अंदर socially and educationally backward class शब्द यूज किए गए हैं। तो इसलिए आर्टिकल 16(4 का judgement आर्टिकल 15(5 में क्यों लागू नहीं होगा, ये समझ से परे की बात है। इसलिए यह जो मुद्दा उठाया गया है वह भी कारगर साबित नहीं हुआ और इस मुद्दे के आधार पर भी Indra Sawhney के judgement को लार्जर बेंच में नहीं भेजा जा सकता। अगले बिंदु में यह कहा गया कि Indra Sawhney के केस में directive principles of state policy, खास करके आर्टिकल 39 क्लोज बी और सी को ध्यान में नहीं लिया गया था। जो फंडामेंटल राइट्स हैं वह इंडिविजुअल के राइट्स हैं, जबकि डायरेक्टिव प्रिंसिपल्स स्टेट को अपनी पॉलिसीज किस प्रकार से बनानी है उसके बारे में डायरेक्शंस देते हैं। पार्ट 3 और पार्ट 4 यानी फंडामेंटल राइट्स और directive principles of state policy, उन दोनों के बीच में किस प्रकार से तालमेल बिठाया जाए, किस प्रकार से बैलेंस रखा जाए, उसके बारे में भी कई judgement हैं, जिसमें केशवानंद भारती का भी judgement सम्मिलित है। Judgement में ऑनरेबल जस्टिस सिकरी ने यह कहा था कि डायरेक्टिव प्रिंसिपल्स और फंडामेंटल राइट्स की तुलना करना असंभव जैसा है, लेकिन यह कहना कि डायरेक्टिव प्रिंसिपल्स ऐसा निर्देश देते हैं कि आप किसी के फंडामेंटल राइट्स को ले लो, छीन लो, यह बिल्कुल ही कॉन्ट्राडिक्शन जैसा लगता है। तो इसलिए डायरेक्टिव प्रिंसिपल्स के आधार पर किसी अन्य के फंडामेंटल राइट्स को छीना नहीं जा सकता। बयालीसवें संविधान संशोधन के द्वारा आर्टिकल 31 सी को इंसर्ट किया गया था, जिसके बाद फंडामेंटल राइट्स के महत्व को कम कर दिया गया और directive principles of state policy को ज्यादा महत्व दिया गया। लेकिन इसके बारे में भी मिनर्वा मिल के केस में Hon'ble Supreme Court ने स्पष्ट judgement दिया है। Indra Sawhney के केस में जस्टिस जीवन रेड्डी ने आर्टिकल 38 और आर्टिकल 46 को रिफर किया था, उसके बाद में ही judgement दिया था। इसलिए यह कहना कि Indra Sawhney के केस में directive principles of state policy को ध्यान में नहीं लिया गया था, यह उचित नहीं होगा। आर्टिकल 39 का क्लॉज बी यह दर्शाता है कि ownership and control of the material resources of the community, जो मालिकी और कंट्रोल है रिसोर्सेज का, वह इस प्रकार से उनका डिस्ट्रीब्यूशन होना चाहिए जिससे सभी का समान भला हो। Operation of the economic system does not result in the concentration of wealth and means of production to the common detriment. जो आर्थिक गतिविधियां हैं उनके कारण से संपत्ति का कुछ लोगों के पास कंसंट्रेशन नहीं होना चाहिए, क्योंकि इसके कारण से पूरे समाज को नुकसान हो सकता है। लेकिन यह जो आर्टिकल 39 का क्लॉज बी और सी है, यह आर्टिकल 15 के क्लॉज 4 और आर्टिकल 16 के क्लॉज 4 को किस प्रकार से प्रभावित करते हैं, यह स्पष्ट रूप से काउंसिल दर्शा नहीं सके हैं। इसलिए इस ग्राउंड के ऊपर भी Indra Sawhney के judgement को 11 Judges की बेंच के पास नहीं भेजा जा सकता। नेक्स्ट ग्राउंड यह लिया गया कि टीए में पाई फाउंडेशन के केस के अंदर जो 50% की सीमा है उसको ब्रीच करने के लिए Hon'ble Supreme Court ने ही आदेश दिया था।
इस बारे में यह डिस्कस किया गया कि जो टीएमए पाई फाउंडेशन का केस था, वह कॉन्स्टिट्यूशन के आर्टिकल 29 और 30 के बारे में डिस्कस कर रहा था, ना कि आर्टिकल 14, 15 और 16 के बारे में। आर्टिकल 29 और 30 के अंतर्गत जो भी माइनॉरिटी इंस्टीट्यूशंस हैं, उनमें किस प्रकार से एडमिशन दिया जाएगा, उसके बारे में टीएमए पाई फाउंडेशन के केस में दिशा निर्देश दिए गए थे। आर्टिकल 15 के क्लॉज 5 के अंदर माइनॉरिटी एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन को एक्सक्लूड कर दिया गया है। इस प्रकार से टीएमए पाई फाउंडेशन का जो केस है, उसमें जो भी निर्णय लिया गया है, वह आर्टिकल 15 और आर्टिकल 16 के लिए लागू नहीं होगा। जो सेंट स्टीफन्स कॉलेज केस में 50 परसेंट की सीमा निर्धारित की थी, उसे टीएमए पाई फाउंडेशन के केस में हटा दिया गया, क्योंकि वह जजमेंट आर्टिकल 30 से रिलेटेड था। इस प्रकार से टीएमए पाई फाउंडेशन केस का भी Indra Sawhney के केस से कोई लेना देना नहीं है। Indra Sawhney के जजमेंट के बाद में संविधान में सितहत्तरवां और इक्यासीवां संशोधन किया गया। इस ग्राउंड पर भी Indra Sawhney के जजमेंट को लार्जर बेंच में भेजने का अनुरोध किया गया। जो सितहत्तरवां संशोधन था संविधान का, उसके द्वारा आर्टिकल 16 के अंदर सब क्लोज 4 ए इंसर्ट किया गया। Indra Sawhney के जजमेंट से पहले संविधान में प्रमोशन में रिजर्वेशन का कोई प्रावधान नहीं था। तो Indra Sawhney के केस में यह दर्शाया गया था कि उस जजमेंट से पाँच साल तक प्रमोशन में रिजर्वेशन कर सकते हैं, उसके बाद में प्रमोशन में रिजर्वेशन नहीं किया जाएगा। उस कमी को दूर करने के लिए सब क्लोज फोर ए इंसर्ट किया गया और उसके द्वारा प्रमोशन में भी रिजर्वेशन का प्रावधान कर दिया गया। जो इक्यासीवां संशोधन था, उसमें किसी एक वर्ष में पुरानी यदि कोई वैकेंसी बाकी हो, उसकी भी भर्ती की जाती है तो 50 परसेंट का रूल उसमें लागू होगा या नहीं होगा, उसके बारे में प्रावधान किया गया था। इस कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट से पहली बार संविधान के अंदर 50 परसेंट की सीमा का स्पष्ट उल्लेख किया था। इस प्रकार से जो Hon'ble Supreme Court ने Indra Sawhney के केस में 50 परसेंट की सीमा दर्शाई थी, उसको भी अब संविधान की मंजूरी मिल गई है, ऐसा हम मान सकते हैं।
नौवां पॉइंट यह लिया गया कि अभी आर्थिक रूप से पिछड़े वर्ग के लिए 10 परसेंट का रिजर्वेशन किया गया है 103वें संविधान संशोधन के द्वारा। और यह मसला अभी Hon'ble Supreme Court के सामने पेंडिंग है। अब क्योंकि यह मामला जनहित अभियान वर्सेस यूनियन ऑफ इंडिया के केस में Hon'ble Supreme Court के सम्मुख पेंडिंग है, इसलिए इसके बारे में हाल फिलहाल इस केस के अंदर Hon'ble Supreme Court ने कुछ भी टिप्पणी करने से इनकार कर दिया। लास्ट पॉइंट यह रेज किया गया कि Indra Sawhney के केस में यह दर्शाया गया है कि कुछ एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी सर्कमस्टांसिस हो तो 50 परसेंट की सीमा का उल्लंघन किया जा सकता है। यह जो एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी सर्कमस्टांसिस हैं, यह कोई पत्थर की लकीर नहीं है, यह समय संजोगों के अनुसार उनमें परिवर्तन हो सकता है। इस व्यू से Hon'ble Supreme Court सहमत है कि समय संजोगों के अनुसार जो पुराना निर्णय था, पुराना व्यू था, उसमें परिवर्तन हो सकता है, लेकिन जो Indra Sawhney का judgement का पैरा 810 था, उसमें यह जो लिखा हुआ था कि कुछ वर्ग जो समाज की मुख्य धारा से या राष्ट्र की मुख्य धारा से अलग हो, वहां पर आवश्यकता अनुसार ये 50 परसेंट की सीमा को उल्लंघन किया जा सकता है। तो यह जो कंडीशन है यह फुलफिल होनी चाहिए। यह सही है कि Indra Sawhney के judgement के पैराग्राफ 810 के अंदर जो एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी सिचुएशन का उदाहरण दिया है वह उदाहरण ही है और कंप्लीट या एग्जॉस्टिव लिस्ट नहीं कह सकते, लेकिन फिर भी वह एक दिशा निर्देश तो देता ही है कि कौन से एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी सिचुएशंस हो सकती है जिसके अंदर 50 परसेंट की सीमा का उल्लंघन किया जा सकता है। इस प्रकार से 10 पॉइंट में से किसी भी पॉइंट में इतना वजूद नहीं पाया गया कि जिसके आधार पर Indra Sawhney के केस को 11 Judges की लार्जर Bench के समक्ष भेजा जाए। इसके अलावा जब से Indra Sawhney का judgement दिया है उसके बाद में अलग-अलग कम से कम चार कॉन्स्टिट्यूशन Bench ने उसको फॉलो किया है और उसको सही माना है।
जो Indra Sawhney का judgement है वह समय की परीक्षा पर भी खरा उतरा है। जो प्रिंसिपल ऑफ स्टेयर डिसाइसिस है, जिसके अनुसार जो पुराने judgement हैं उनको बहुत आसानी से बदलना नहीं चाहिए, क्योंकि कंसिस्टेंसी भी रहनी चाहिए judgement के अंदर। तो उस आधार पर भी Indra Sawhney का judgement बाइंडिंग है। इस प्रकार से Hon'ble Supreme Court ने जब यह कह दिया कि Indra Sawhney का judgement आज भी लागू है, तो फिर 50% की सीमा अभी किसी भी प्रकार के रिजर्वेशन में 50% की सीमा का उल्लंघन अब नहीं किया जा सकता।
आज के अंक में बस इतना ही। धन्यवाद। Please like, share and subscribe. आपको और किसी GST रिलेटेड विषय पर जानकारी चाहिए विशेषतः तो कमेंट्स में लिख सकते हैं। जय हिंद।